चुनाव से पहले नेताओं में जुबानी जंग छिड़ चुकी है। बिजावर से कांग्रेस प्रत्याशी चरण सिंह यादव ने भाजपा विधायक को शराब कारोबारी कहते हुए आरोप लगाया कि इलाके में अब महिलाएँ भी शराब बेच रही है। छतरपुर में नेताओं में जुबानी जंग जारी है। कांग्रेस ने यूपी के नेता चरण सिंह यादव को बिजावर सीट से टिकट दी है। वो लगातार विवादों में है। कांग्रेस के प्रत्याशी चरण सिंह यादव ने बीजेपी विधायक पर आरोप लगाया है कि बिजावर में गली गली मोहल्ले मोहल्ले शराब बिक रही। ये शराब पुरुष ही नहीं, महिलाएँ भी बेच रही हैं। दरअसल बीजेपी के विधायक राजेश शुक्ला बबलू शराब का कारोबार करते हैं। यही वजह है कि कांग्रेस प्रत्याशी ने उन पर आरोप लगाते हुए महिलाओं के अवैध शराब बेचने का आरोप जड़ दिया है।
देखिए घर घर गली गली शराब बिक रही है। मोहल्ले में तो छोड़ो, गली में शराब बिक रही है। पुरुष तो छोड़ो, महिलाएँ शराब बेच रही हैं। जिस दिन ये सरकार बदलेगी, उन्नीस साल का इनका जो कार्यकाल है, जनता गाँव में जाए तो देखें तो सब आप लोग, जनता ने दौड़ा दौड़ा के बाहर भगाएगी।
कांग्रेस प्रत्याशी के इस बयान पर बीजेपी जिला अध्यक्ष ने पलटवार करते हुए इसको महिलाओं के अपमान से जोड़ दिया है। उनका कहना है कि यूपी के नेता को कांग्रेस ने बिजावर की टिकट दी है। जिस तरह उन्होंने महिलाओं का अपमान किया है, उसका जवाब महिलाएँ सत्रह तारीख को वोट देकर देंगी, क्योंकि महिलाएँ और बहनों को जितना सम्मान बीजेपी की सरकार ने दिया है, उतना किसी ने नहीं दिया।
जी आपने देखा होगा कि कांग्रेसी तो अनर्गल बात करने में माहिर हैं। उनको तो यही तमीज़ नहीं है कि हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हमारे मुख्यमंत्री जी अपनी बहनों को कितना सम्मान दे रहे हैं और एक यूपी से आया हुआ एक जो कांग्रेस का टिकट लेकर आया है, वो हमारी बहनों के लिए कह रहा है कि शराब शराब बेच रही बहनें। ये तो बड़ी शर्मनाक बात है और हमारी बहनें जो आगामी सत्रह तारीख को जो वोटिंग पड़ेगी ना, उसमें पता चलेगा उनको कि क्या बहन, बहनों के, बहनों बहनों का अपमान करने का क्या नतीजा होता है।
आप देख रहे हैं dakhal news.